बच्चों, आप अपनी फिफ्थ क्लास की मैथ्स की बुक निकाल लीजिए। आज करेंगे हम chapter seven profit and loss, ठीक है? देखो बच्चों, प्रॉफिट एंड लॉस में क्या होता है, इसमें क्या होता है, कॉस्ट प्राइस है और सेलिंग प्राइस है। आप क्या होता है कि कोई भी चीज़ को जब आप बेचते हैं, मान लीजिए आप होल सेलर हैं या फिर आप शॉपकीपर हैं, तो आपको प्रॉफिट होता है या लॉस होता है। प्रॉफिट किस रूप में होगा, जो चीज़ आपने खरीदी है उसको ज़्यादा में बेचोगे तो प्रॉफिट हो जाएगा, और जो चीज़ आपने मान लीजिए जिस कॉस्ट पे खरीदी है उससे कम पे करेंगे लॉस हो जाएगा, ठीक है। अब इसमें क्या होता है, देखिए कॉस्ट प्राइस होती है और एक सेलिंग प्राइस होता है। अब कॉस्ट प्राइस क्या होगा, कॉस्ट प्राइस वो होता है जो हमने खरीदा है, जिस पे एक शॉपकीपर ने सामान खरीदा है, ठीक है। और सेलिंग प्राइस वो होता है जिस पर वो उस सामान को बेच रहा है। मान लीजिए एक शॉप शॉपकीपर है, वो एक टॉफ़ी के जो बॉक्स होता है उसको ले लेता है सौ रुपये में, तो वो क्या है कॉस्ट प्राइस, लेकिन वो उसको बेचता कितने में, डेढ़ सौ रुपये में, ठीक है। तो वो उसका होगा सेलिंग प्राइस। तो आपको इस बात को हमेशा ध्यान रखना है, ठीक है, कि कॉस्ट प्राइस क्या होता है और सेलिंग प्राइस क्या होता है। अब जब कॉस्ट प्राइस कम होगा और सेलिंग प्राइस ज़्यादा हो जा होगा तो हमें प्रॉफिट हो जाएगा, और सेलिंग प्राइस हमारा कम हुआ कॉस्ट से तो हमें लॉस होगा, ठीक है। कैसे, जो हमने सौ का डब्बा खरीदा था, अगर मैं उसको कम में बेचती हूँ, यानी सेलिंग प्राइस अगर मेरा कम होता है तो लॉस होगा, ठीक है। अगर सेलिंग प्राइस ज़्यादा होता है कॉस्ट से तो प्रॉफिट हो जाएगा, ठीक है। इसको आप अपने आप से जोड़ के रखेंगे तो आप इस टॉपिक को बहुत अच्छे से समझ पाएंगे। चलिए देखते हैं। देखिए प्रॉफिट के रूप में प्रॉफिट जब होता है तो हम क्या करते हैं, देखिए प्रॉफिट है तो क्या होगा, सेलिंग प्राइस बड़ा होगा और कॉस्ट प्राइस उसमें से कॉस्ट प्राइस छोटा होता है, तो हम उसमें से जब उसको लेस कर देते हैं तो प्रॉफिट हो जाता है। Selling price minus cost price, देखिए S P means selling price और C P means cost price, ठीक है, ये हो जाएगा। तो इसमें क्या होता है, selling price minus C P यानी कि कॉस्ट प्राइस। और अगर मान लीजिए प्रॉफिट दिया हुआ है, ये क्या है, एक शर्त है, जब आपको प्रॉफिट हो रहा है तो आप क्या करेंगे, अगर प्रॉफिट दिया है और इनमें से कुछ एक नहीं दिया है तो आप वहाँ पे उस चीज़ को रख लेंगे। मान लीजिए सेलिंग प्राइस दिया है, कॉस्ट प्राइस नहीं दिया है, तो आप क्या करेंगे, प्रॉफिट आपको दिया हुआ है तो प्रॉफिट लिखेंगे, सेलिंग प्राइस लिखेंगे, और सीपी तो आपको नहीं दिया है तो आपको पता चल जाएगा कि सीपी क्या है। इसी तरीके से आपको अगर सीपी दिया हुआ है, मीन्स इन तीनों में से कोई एक चीज़ दी हुई है और आपको पता है कि प्रॉफिट हुआ है, तो आप फिर एक चीज़, अगर जो चीज़ आपको नहीं दी गई है वो आप उसमें से आराम से उसको निकाल सकते हैं। तो एसपी दिया हुआ है, एसपी निकालना हो मान मान लीजिए, और प्रॉफिट और कॉस्ट प्राइस दिया हुआ है, तो आप इन दोनों को ऐड करेंगे। मान लीजिए आपको कॉस्ट प्राइस निकालना है तो क्या करेंगे, एसपी माइनस प्रॉफिट, ठीक है। तो इस तरीके से आपको ये कर लेंगे। अब लॉस होने के, अगर लॉस होता है तो हम क्या करेंगे, लॉस बराबर में कॉस्ट प्राइस माइनस एसपी, ठीक है। और एसपी दिया हुआ है तो सीपी माइनस लॉस, और सीपी दिया हुआ है तो एसपी माइनस प्लस लॉस, ठीक है। इस तरीके से करेंगे। तो आपको ये फंडे थोड़े ध्यान रखने हैं, ठीक है। इन्हें अच्छे से कर लोगे तो पूरा चैप्टर आपको एकदम क्लियर हो जाएगा।
और मैंने मैंने आपके लिए दो कर दिए हैं, बाकी आप खुद करके रखिएगा, भले ही ये एग्जाम्पल है लेकिन आपके समझने के लिए काम आएगा, ठीक है। तो इसी तरीके से जब ये आपको ये ये चीज़ें समझ में आ जाएंगी, इन्हें अच्छे से लर्न करना है तो आपको ये एक्सरसाइज बड़े आराम से हो जाएगी। इसमें पूछा है find the S P in each case, ठीक है। सी पी इतना है, प्रॉफिट इतना है, तो क्या करेंगे, देखिए प्रॉफिट दिया हुआ है तो क्या करना है, C P is equal to C P plus P, ठीक है। तो ट्वेंटी थाउजेंड इन दोनों को क्या करेंगे हम ऐड कर देंगे। अब यहाँ पे क्या है, कॉस्ट प्राइस दिया है और लॉस दिया हुआ है, तो अब क्या करेंगे, S P is equal to C P minus L, तो इसमें से इसको माइनस कर दिया तो हमें निकाल लेंगे। इसी तरीके से आप इन्हें भी अच्छे से समझ के कीजिएगा, ठीक है। ये आपका होमवर्क है। अब आ जाइए एक्सरसाइज 7.2। इसमें बच्चों आपको सारे क्वेश्चंस नहीं करने हैं, सिर्फ दो क्वेश्चंस करने हैं, ठीक है। ये भी आपका होमवर्क है। Thank you बच्चों।